बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अब जो हम आगे करने वाले हैं मीडिएटर वो है कॉम्प्लीमेंट सिस्टम। कॉम्प्लीमेंट सिस्टम में बस ये बात याद रखना है कि इसमें सॉल्युबल प्रोटीन्स होते हैं और उनके रिसेप्टर होते हैं। ट्वेंटी प्रोटीन्स होते हैं इसमें कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन्स। नंबरिंग करते हैं हम सी वन से सी नाइन तक और इनका वही काम होता है, इनका फंक्शन जो है हम वो आगे डिटेल में पढ़ते हैं। अब इनके जो मोस्ट क्रिटिकल स्टेप होता है ना कॉम्प्लीमेंट की एक्टिवेशन में, उसमें जो हमारे पास थर्ड प्रोटीन होता है ना सी थ्री, उसकी प्रोटियोलिसिस मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है। और सी थ्री की प्रोटियोलिसिस होती है तीन पाथवेज के थ्रू। एक क्लासिकल पाथवे होता है, एक अल्टरनेटिव पाथवे होता है और एक लेक्टिन पाथवे होता है। जो क्लासिकल पाथवे होता है उसमें क्या होता है कि एंटीजन एंटीबॉडी का जो कॉम्प्लेक्स होता है वो आके बाइंड हो जाता है सी वन के साथ, ठीक है। आगे सी वन जाके सी थ्री को एक्टिवेट करा देती है, वो मैं आपको आगे बताती हूँ। क्लासिकल पाथवे में जस्ट क्या होता है, एंटीजन एंटीबॉडी का कॉम्प्लेक्स बाइंड हो जाता है सी वन के साथ। अल्टरनेटिव पाथवे में ये होता है कि जो माइक्रोबियल सरफेस पे मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं ना, जैसे लियो, जैसे एंडोटॉक्सिन होता है, लिपोपॉलीसेकेराइड होती है, ये सारी चीज़ें आके बाइंड कर जाती हैं सी वन के साथ। एंड then lectin pathway में ये होता है कि जो हमारे पास माइक्रोब्स के ऊपर कार्बोहाइड्रेट्स प्रेजेंट होते हैं ना, उन कार्बोहाइड्रेट्स के साथ आके बाइंड हो जाते हैं मैनोज बाइंडिंग लेक्टिन, ठीक है। ये सारे आके बाइंड किसके साथ करते हैं, सी वन के साथ। अब जब सी वन के साथ ये सारी चीज़ें आके बाइंड करेंगी तो उसके नतीजे में हमारे पास एक एंजाइम होता है C three convertase. C three convertase की एक्टिवेशन होगी तो वो क्या करेगा, सी थ्री को तोड़ेगा। सी थ्री को तोड़ेगा सी थ्री ए में और सी थ्री बी में। जो ये देख सकते हैं आप, जो सी थ्री ए है वो तो हो जाएगा रिलीज़, लेकिन जो सी थ्री बी है वो वहीं पे अटैच रहेगा। अब क्या होता है, जो सी थ्री बी अटैच्ड है ना, वो एक और एंजाइम को एक्टिवेट करा देगा और उसका नाम है C five convertase. C five convertase जब एक्टिवेट हो जाएगा तो उसकी वजह से बनेगा सी फाइव ए और सी फाइव बी। अब जो सी फाइव ए है, जिस तरह सी थ्री ए रिलीज़ हुआ था, similarly C five A release हो जाएगा यहाँ पे, और उसके बाद हमारे पास क्या होगा, सी फाइव बी जो होगा वो अटैच रहेगा अपनी जगह पे, ठीक है। फिर करें यहाँ सी थ्री बी की जगह सी फाइव बी होगा। अब जो सी फाइव बी अटैच्ड है ना, वो ये करेगा कि वो कॉम्प्लीमेंट मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स बना देगा C five B to C nine B. Membrane attack complex compose होता है कौन कौन से प्रोटीन से, C five B to C nine B, यहाँ तक। अब जो सी फाइव कन्वर्ट, ये कौन बनाता है, C five B. Membrane attack complex बनाने में रोल प्ले करता है सी फाइव बी। बस ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है और इसमें इतने ज़ोर लगाने की ज़रूरत नहीं, बस मोटा मोटा देख लीजिएगा। आगे इनके फंक्शन अगर हम देखें तो जो हमारे पास ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि सी फाइव और सी थ्री ए का रोल क्या होता है Inflammation में। इन इन्हें एनाफाइलोटॉक्सिन्स भी कहते हैं। एनाफाइलोटॉक्सिन इसलिए कहते हैं कि क्योंकि बिल्कुल वैसे ही इफेक्ट प्रोड्यूस कराते हैं जैसे मास्ट सेल एनाफाइलेक्सिस में इफेक्ट प्रोड्यूस कराते हैं ना, सिमिलरली ये भी वैसे ही रिएक्शन प्रोड्यूस कराते हैं। और सी फाइव ए और सी सी फाइव ए और सी थ्री ए सबसे पहले क्या काम करते हैं, हिस्टामिन रिलीज़ करा देते हैं मास्ट सेल से। हिस्टामिन रिलीज़ होगी, वेस्कुलर परमेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी, वेजोडाइलेशन हो जाएगी। एनाफाइलोटॉक्सिन इसलिए कहते हैं क्योंकि बिल्कुल वैसे इफेक्ट प्रोड्यूस कराते हैं जैसे मास्ट सेल एनाफाइलेक्सिस में प्रोड्यूस कराते हैं। अब हमें ये भी, हम ये भी ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं कि जो सी फाइव है वो कीमोटैक्टिक एजेंट होता है, यानी कि ये जो हमारे पास न्यूट्रोफिल, मोनोसाइट, इओसिनोफिल, बेसोफिल जितने भी डब्ल्यू बी सीज होते हैं उनकी क्या कराता है, रिक्रूटमेंट कराता है, उनको उस जगह तक पहुँचाता है जहाँ पे ऑफेंडिंग एजेंट प्रेजेंट है। अब सी फाइव ए का एक और फंक्शन होता है कि वो लिपोऑक्सीजनेज पाथवे की एक्टिवेशन कराता है, ठीक है, और मजीद इन्फ्लामेटरी मीडिएटर रिलीज कराते हैं। ये हमारे पास फंक्शन होगी सी फाइव ए और सी थ्री ए के। अब जो हमारे पास सी थ्री बी है, सी थ्री बी का फंक्शन होता है, सी थ्री बी हमें पता है कि ऑप्सोनिन होता है, जो बैक्टीरिया होता है ना उसके सरफेस पे आके एक कवरिंग सी बना देते हैं, कोटिंग सी बना देते हैं, ठीक है। तो इसको प्रोसेस को कहते हैं ऑप्सोनाइजेशन। अब ऑप्सोनाइजेशन में क्या होता है कि जब ऑप्सोनिन ऑप्सोनाइजेशन हो जाती है ना किसी भी बैक्टीरिया की, तो वो क्या कर देता है, वो इजीली फेगोसाइटोज हो जाता है, क्योंकि जो हमारे पास फेगोसाइट्स होते हैं ना उनके पास रिसेप्टर होता है ऑप्सोनिन के लिए, स्पेसिफाई होता है ऑप्सोनिन के लिए रिसेप्टर, तो वो उस रिसेप्टर के साथ जाके बाइंड हो जाता है और उसकी फेगोसाइटोसिस हो जाती है आराम के साथ। And then membrane attack complex, membrane attack complex क्या करता है कि जो सेल मेम्ब्रेन होती है उसके अंदर बना देता है सुराख, जब सुराख हो जाते हैं तो सेल परमिएबल हो जाता है वाटर्स के लिए, वाटर के लिए, आयंस के लिए, इस वजह से सेल की ऑस्मोटिक डेथ हो जाती है। अब याद रखना कि जो कॉम्प्लीमेंट है ना उसका जो हमारे पास मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स है वो कौन से बैक्टीरियाज की इजीली डेथ कराते हैं, जिनकी सेल वॉल थिन होती है, और थिन सेल वॉल वाले कौन से होते हैं, निजीरिया बैक्टीरिया। ये एमसीक्यू में पूछा जा सकता है कि मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स का कौन से बैक्टीरिया को किल करने में ज़्यादा रोल होता है, तो निजीरिया बैक्टीरिया में, ठीक है। निजीरिया में आगे दो होते हैं, निजीरिया मेनिंजाइटिस और निजीरिया गोनोरिया, इन दोनों के। तो अगर हमारे पास मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स की डेफिशिएंसी होगी तो निजीरिया के निजीरिया के इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ सकते हैं।